लॉ ऑफ़ अट्रैक्शन कैसे काम करता है?
ब्रह्मांड को आपके हिसाब से रिस्पॉन्ड करना चाहिए। आप अपनी नियति तय कर सकते हैं, इंसान होने का यही मतलब है। अगर आप अपने तार्किक मन की सीमाओं को पार कर जाएँ तो जो वहाँ है वो यहाँ है, जो यहाँ है वो वहाँ है।
तो मेरा क्वेश्चन है, अगर कोई सिग्नल भेज रहा है, आप चाहते हैं कि आपका जीवन एक खास तरह से हो, आप पॉजिटिव सिग्नल भेज रहे हैं, ये बहुत बढ़िया है, पर ब्रह्मांड को, इस ब्रह्मांड को,
किसको? किस दिशा में, ऊपर या नीचे?
यही तो मैं पूछ रही हूँ, लॉ ऑफ़ अट्रैक्शन कैसे काम करता है?
लॉ ऑफ़ अट्रैक्शन हमेशा दो ऑपोजिट चीज़ों के बीच में होता है। हाँ, चाहे दो चुंबक हों या फिर दो ऑपोजिट स्त्री पुरुष हों या या किसी भी तरह से, लॉ ऑफ़ अट्रैक्शन हमेशा ऑपोजिट्स के बीच होता है, है कि नहीं? उत्तरी ध्रुव से लेकर दक्षिणी ध्रुव तक, इससे लेकर उस तक, ये उसी तरह काम करता है।
जी,
अब आप ब्रह्मांड की बात कर रही हैं, तो इसका मतलब आप इस ब्रह्मांड के लिए एलियन हैं?
ब्रह्मांड का हिस्सा हूँ।
अगर ब्रह्मांड का ही हिस्सा है तो फिर यहाँ अट्रैक्ट करने की बात कहाँ से आती है?
तो फिर कैसे, क्यों ये कहा जाता है कि आप अपनी नियति तय कर सकते हैं?
आप कर सकती हैं, आप अपनी नियति तय कर सकती हैं, आपको करनी ही चाहिए। इंसान होने का यही मतलब है।
जी।
देखिए, अगर आप यहाँ इस धरती पर किसी और प्राणी के रूप में आई होती, उनके मजबूरी से बंधे चक्र होते हैं, वो उनमें ही जीते हैं, उनके लिए ये ठीक है क्योंकि वो बस उतना ही कर सकते हैं। असल में अगर आप अपनी जिंदगी को देखें तो आप उनसे कुछ बहुत अलग नहीं कर रहे जो दूसरे प्राणी कर रहे हैं। वो पैदा होते हैं, आप पैदा होते हैं, वो बड़े होते हैं, आप होते हैं, वो बच्चे पैदा करते हैं, आप भी करते हैं, वो मर जाते हैं, आप मर जाते हैं। कुछ भी बहुत अलग नहीं, पर इन्हीं सिंपल चीजों को हम जागरूकता से कर सकते हैं। इंसान होने का यही एक महत्वपूर्ण गुण है। जिस पल आप इसे, मान लीजिए आप अपने हाथ का उपयोग जागरूकता से करती हैं, अब यह हाथ वही करेगा जो आप चाहती हैं, है ना? आप यहां बैठकर ऐसे नहीं करेंगी। अब यह हाथ वही करेगा जो आप चाहती हैं। मान लीजिए आप अपने विचारों को जागरूकता से चलाने लगें, अब आपके विचार वही करेंगे जैसा आप चाहती हैं। अगर आपके विचार वो कर रहे होते जो आप चाहती हैं, तो आप खुद को कैसे रखती, आनंद में या दुख में?
आनंद में।
आनंद में।
जी।
अगर आप आनंद में हैं, तब क्या आप खुशी की तलाश में जाएंगी? तो ये सब चीज़ें जो लोग सोचते हैं कि उनकी ज़िंदगी की सबसे महान चीज़ें हैं, शांत रहना, खुश रहना वगैरह, बकवास, आपके लिए कोई मायने नहीं रखेंगी क्योंकि आप आनंद में हैं। पर आप उनसे ऐसा कह नहीं सकते, उन्हें बेइज्जती महसूस होगी।
आपको उनसे
<laughs> आपको थोड़ा सुर में बोलना होगा।
पर वास्तव में अगर आपके विचार और भावनाएँ आपसे निर्देश ले रहे होते, तब आप खुद को सबसे ऊँचे स्तर की सुखद स्थिति में रखते, चाहे वो जो भी होती, है ना?
बिल्कुल।
हाँ, अगर ऐसा हो जाए तो आपकी पूरी जीवन प्रक्रिया एक सहज स्थिति में आ जाएगी, पूरी तरह से सहज। अभी क्योंकि आप एक घात लगाए हुए टाइगर की तरह हैं, आपको हमेशा कुछ ना कुछ चाहिए होता है, यहाँ लेने के लिए कुछ नहीं है। अगर आप बस यहाँ बैठे हैं तो आपका जीवन पूर्ण है। अब ये सहजता में है, पूरी सहजता में। जब ये इतना सहज हो जाता है, तब ये ग्रहणशील बनता है। अब किसी एक पेशे की चाहत रखना, पैसे कमाना, यहाँ तक कि खुश रहना या प्यार करना या प्यार में पड़ना, कुछ भी आपके लिए मायने नहीं रखेगा, क्योंकि बस यहाँ बैठे हुए आप सबसे ऊँचे स्तर के सुख में हैं। अब आप ऐसे जीवन के साथ क्या करेंगे? स्वाभाविक है कि आप कुछ ऐसा खोजना चाहेंगी जिसका अभी आपको बोध नहीं है। इस तरह से आध्यात्मिक प्रक्रिया शुरू होती है। इस तरह से आप अपने जीवन की बागडोर संभालते हैं। अब आपने कुछ चाहा और वो हो गया। मैं चाहता हूँ कि आप ये समझें कि ज्यादातर लोगों के लिए वो जो चाहते हैं उसका पचास प्रतिशत हो जाता है। बात बस इतनी है कि वो उन कुछ चीजों पर फोकस करते हैं जो नहीं हुई हैं। अगर आप सही से इसका आकलन करें तो एक ठीक ठाक सेटल्ड समाज में वो जो चाहते हैं उसका नब्बे प्रतिशत पूरा हो जाता है। ये बाकी का दस प्रतिशत है जिसकी वो शिकायत कर रहे हैं।
हाँ।
हेलो, क्या ऐसा नहीं है? आपकी जिंदगी का नब्बे प्रतिशत वैसा हो रहा है जैसा आप चाहते हैं। दस प्रतिशत की आप शिकायत कर रहे हैं। आप कभी भी उस नब्बे प्रतिशत का आनंद नहीं लेते क्योंकि ये दस प्रतिशत वैसा नहीं हुआ जैसा आप चाहते हैं। तो पहले से ही बहुत हद तक आप अपनी नियति को वैसे भी तय कर रहे हैं। थोड़ा सा गड़बड़ हो रहा है, पर वो थोड़ा भी आपको परेशान कर सकता है। मान लीजिए आपको 100 किलोमीटर गाड़ी चलानी है, 90 किलोमीटर आप सही से गए जहाँ आप जाना चाहते थे, इक्यानवे किलोमीटर में आपका एक्सीडेंट हो गया। अभी भी ये ठीक नहीं हुआ है ना?
जी।
तो इसलिए वो शिकायत कर रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि वो बिना वजह शिकायत कर रहे हैं, क्योंकि 90 किलोमीटर तक सब कुछ सही हुआ, बस पहुँचने से ठीक पहले एक्सीडेंट हो गया, तो वो अब भी उससे दुखी हैं। अब अभी ऐसा इसलिए है क्योंकि हमारे चारों ओर परिस्थितियाँ होती हैं। हर एक परिस्थिति कभी भी बिल्कुल हमारे हिसाब से नहीं होगी, क्योंकि वो परिस्थिति बस मेरे बारे में नहीं है, उसमें कई सारे लोग शामिल हैं, कई सारी ताकतें शामिल हैं। जरूरी नहीं कि वो सब कुछ मेरे हिसाब से हो, पर अगर मैं अपने हिसाब से हो रहा हूँ, मैं आनंद में हूँ, ठीक है? चाहे गोल्फ बॉल सीधी जाए या उड़कर पहाड़ों में चली जाए, मैं तब भी आनंद में हूँ।
अगर आपको गोल्फ खेलने को मिल रहा है।
खेलने को अगर ना भी मिले तो भी।
तो अगर मैं इसकी बात कर रही हूँ तो जब तक चीज़ें आपके हिसाब से हो रही हैं और आप अपने रास्ते पर हैं और आप आनंद में हैं
ना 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 ना। मैं ये नहीं कह रहा कि जब तक चीज़ें आपके हिसाब से होंगी, तब तक आप आनंद में होंगे।
तो
अगर आप आनंद में हैं तो फ़र्क नहीं पड़ता कि चीज़ें किस तरह से होती हैं, वो जिस तरह भी हों, आप तब भी आनंद में हैं।
सही है।
देखिए, असल में ये ऐसा है कि दुनिया ने घोड़े के आगे गाड़ी लगा रखी है। आप मुझे बताइए, क्या अपने आप को संभालना आसान है या इन सारे लोगों को संभालना आसान है?
अपने आप को संभालना कठिन है। मेरा मतलब है,
अच्छा आप इन सब लोगों को संभाल सकती हैं? कोशिश कीजिए।
नहीं, मैं ये इसीलिए कह रही हूँ क्योंकि लोगों को ये समझ में नहीं आता कि उन्हें अपने आप को संभालना है और वो समाज को और समुदाय को और लोगों को बदलने की कोशिश कर रहे हैं।
नहीं, अभी आप यहाँ बैठी हुई हैं।
हाँ,
क्या अपने आप को संभालना आसान है या फिर इन सभी लोगों को?
अपने आप को।
अपने आप को। तो पहले आपको वो करना चाहिए ना, जो सिंपल है और आसान है। अगर आप अपने आप को संभाल लें तो फिर हम देखेंगे कि हमें इन सभी लोगों से कितना सहयोग मिलता है। अभी जब आप कहती हैं कि आप खुशी की तलाश में हैं तो इसका मतलब ये हुआ कि आप चाहती हैं कि ये सब आपके हिसाब से काम करें। जब हम कहते हैं अगर ये हो जाए तब मैं खुश रहूँगी, अगर वो हो जाए तब मैं खुश रहूँगी, तो उसका क्या मतलब हुआ कि दुनिया को, इस ब्रह्मांड को आपके हिसाब से चलना चाहिए।
नहीं, मैं ये नहीं कह रही। नहीं, मैं ये नहीं मानती कि ऐसा होना चाहिए क्योंकि ये दूसरों पर कंडीशन थोपने जैसा होगा कि उसे ऐसे चलना चाहिए मेरे हिसाब से। मैं ये कह रही थी कि ठीक है, उदाहरण के तौर पर एक बहुत बेसिक सा एग्जाम्पल कि कोई एक्टर बनना चाहता है या कोई क्रिकेटर बनना चाहता है, और मैं एक बहुत बेसिक सा एग्जाम्पल ले रही हूँ कि आप अपनी ज़िंदगी में क्या करना चाहते हैं और आप
ठीक है, मान लीजिए वो नहीं हुआ। वो नहीं हुआ मतलब क्या? लोगों को आपकी एक्टिंग पसंद नहीं आई या सिलेक्टर्स को आपका क्रिकेट पसंद नहीं आया, ऐसा कुछ हुआ।
जी।
तो आप जो चाहती हैं वो नहीं हुआ। क्या आप तब भी यहाँ आनंद में बैठ सकती हैं? ये एक सवाल है।
ज़्यादातर लोग नहीं कर पाते।
इसीलिए मैं कह रहा हूँ, आप जो करने की कोशिश कर रही हैं, जब आप कहती हैं कि मैं जो कर रही हूँ वो हर किसी को पसंद आना चाहिए, तो एक तरह से आपको लोगों के मन को संभालना पड़ेगा। आप वही तो कर रही हैं। किसी तरह से आपके सिनेमा द्वारा या जैसे भी आप किसी तरह से उनके मन को संभालने की कोशिश कर रही हैं और वो कर रही हैं जो उन्हें पसंद आता है, और इसलिए ये काम कर रहा है, है ना? नहीं तो ये काम नहीं करेगा।
सही।
तो क्या आसान है, इसे संभालना या उन्हें संभालना? इसे। अगर आप इसे संभाल लें, अब आप खुशी की तलाश में नहीं हैं, आपको किसी चीज का तनाव नहीं है, कोई भी कोई तलवार आपके सिर पर नहीं लटक रही। आप हर चीज पूरी तरह से शामिल होकर करेंगी क्योंकि आपको परवाह नहीं है कि क्या होगा।
चाहे जो भी हो जाए, आप तब भी ठीक हैं, इतना आप जानती हैं। अब स्वाभाविक रूप से आप हर चीज़ बेहतरीन ढंग से करेंगे, क्योंकि अब आपको बिल्कुल भी चिंता नहीं है, क्योंकि अब आपका कोई निजी स्वार्थ नहीं रह गया है। जो भी करना ज़रूरी है आप करेंगी, बड़ी सहजता से। तो जो काम किसी को एक बड़े सर्कस और करतब की तरह लगता है, उसे आप खुशी से खेल खेल में करेंगी।
सही। तो आप इस चीज़ को पूरी तरह से खारिज कर रहे हैं कि लॉ ऑफ़ अट्रैक्शन नहीं होता, इस तरह की कोई चीज़ नहीं होती।
अरे होती है, मुझे यकीन है बहुत से लोग आपकी तरफ़ अट्रैक्टेड हैं।
<laughs> नहीं, वो वाला लॉ ऑफ़ अट्रैक्शन नहीं, ये कि ब्रह्मांड आपको वो दे जो आप चाहते हैं। <laughs> पर खैर,
नहीं, मैं पूछ रहा हूँ, ब्रह्मांड कहाँ है?
हम इस ब्रह्मांड का ही एक हिस्सा हैं।
जब आदि योगी से उन सात साधुओं ने पूछा, जिन्हें आज सप्तऋषि कहा जाता है, उन्होंने पूछा, ब्रह्मांड कहाँ से शुरू होता है, कहाँ खत्म होता है, कितना विशाल है, ये क्या है? तो आदि योगी हंसे और बोले, मैं तुम्हारे पूरे ब्रह्मांड को एक राई के दाने में पैक कर सकता हूँ। ये बहुत ज़बरदस्त पैकिंग हुई, है ना?
हाँ, बिल्कुल ही ज़बरदस्त।
तो क्योंकि आप जिसे समय और स्थान समझते हैं, वो आपके मन की प्रकृति की वजह से है। जो वहाँ है, अगर आप अपने तार्किक मन की सीमाओं से परे चले जाएँ, तब जो वहाँ है वो यहाँ है, जो यहाँ है वो वहाँ है, जो तब है वो अब है, जो अब है वो तब है, सब कुछ टाइम और स्पेस आपकी समझ में मिक्स हो जाता है।
हाँ।
तो जब ऐसा होता है, अब आप ब्रह्मांड से बात नहीं करेंगी। वो लोग जो अपने पड़ोसियों से बातचीत नहीं करते, वो ब्रह्मांड से बात करते हैं।